चलिए यहाँ पर हम बात कर रहे हैं सुबह सुबह जो बहुत महत्वपूर्ण बातें होती हैं, हालांकि दो उसमें सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एक तो ये आपके सामने है कि शिक्षकों के सैंतीस हज़ार पदों पर भर्ती होगी और डिग्री कॉलेज के प्रोफेसरों पर भर्ती में क्या बदलाव हुए उस पर भी बात करने वाले हैं। तो यूट्यूब से जाकर के Anupam Sir को सब्सक्राइब करिए, लगातार जुड़े सभी प्रकार की सूचना और सभी तैयारी निःशुल्क यहाँ पर होगी। चलिए डिग्री कॉलेज वाले पर बाद में बात करते हैं, पहले ये देख लेते हैं क्या है। प्राथमिक से माध्यमिक तक के स्कूलों में होगी नियुक्त, आदर्श आचार संहिता लागू होने के बाद रुकी थी प्रक्रिया। कितनी भर्ती होनी है, देखिए यहाँ पर आया सैंतीस हज़ार पदों पर भर्ती होगी। देखिए सबसे बड़ी बात है कि सरकारी स्कूलों में शिक्षकों के सैंतीस हज़ार से अधिक पदों पर भर्ती जल्द शुरू होगी। बेसिक शिक्षा से परिषद से प्राथमिक स्कूल में सत्रह हज़ार सहायक अध्यापकों की भर्ती होगी। कितनी लाखों करोड़ों वाली जो अफवाहें थी वो अफवाहें हैं। सत्रह हज़ार प्राइमरी शिक्षकों की भर्ती होगी। देखिए लिखा हुआ है बेसिक शिक्षा परिषद से प्राथमिक स्कूलों में सत्रह हज़ार सहायक अध्यापकों की भर्ती होगी। सरकार ने चौबीस दिसंबर को अड़सठ हज़ार पाँच सौ और उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के बाद खाली सत्रह हज़ार पदों पर नई भर्ती की घोषणा की थी, लेकिन जिससे इससे पहले कि विज्ञापन आता आठ जनवरी को सूचना की अधिसूचना आ गई चुनाव की, इसलिए विज्ञापन नहीं आ पाया, यानी कि सत्रह हज़ार पदों पर विज्ञापन की सूचना है। उसके अलावा मुख्यमंत्री की घोषणा के अंतर्गत निर्मित पैंतीस अल्पसंख्यक विभाग की ओर से प्रधानमंत्री जन विकास में निर्मित उनचास कुल चौरासी राजकीय विद्यालयों में शिक्षक और शिक्षणोत्तर कर्मचारियों के उन्नीस सौ सैंतालीस पदों पर भर्ती प्रक्रिया भी जल्द शुरू होगी। मतलब उन्नीस सौ सैंतालीस की एक अलग राजकीय विद्यालयों में भर्ती आएगी नाइनटीन फोर्टी सेवन की, है ना। एडेड जूनियर में अठारह सौ चौरानवे का रास्ता साफ हो गया और शिक्षकों और प्रधानाचार्यों के सात हज़ार पदों पर भी जारी होगा विज्ञापन। सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें क्या है कि तकरीबन पाँच हज़ार और प्रधानाचार्य के लगभग दो हज़ार पद खाली हैं। पाँच हज़ार शिक्षकों के और दो हज़ार पद पर जो प्रधानाचार्य होते हैं, प्रिंसिपल्स होते हैं एडेड कॉलेज में, एडेड इंटर कॉलेज हो या जूनियर कॉलेज हो, उसमें। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने दिसंबर में रिक्त पदों की सूचना ऑनलाइन मांगी, जिसमें प्रशिक्षित स्नातक टीजीटी और प्रवक्ता पीजीटी के पाँच हज़ार पद मिले थे खाली। टीजीटी और पीजीटी के पाँच हज़ार पद रिक्त मिले थे, तो टीजीटी और पीजीटी के पाँच हज़ार ये पोस्ट हो जाएंगे, ये देख लीजिए। और उसमें प्रधानाचार्य को चौदह सौ तिरपन रिक्त पदों की सूचना मिली थी, उसके बाद पाँच सौ अधिक पद और खाली हुए, मतलब लगभग दो हज़ार पोस्ट प्रधानाचार्य के हैं, पाँच हज़ार आपके tgt pgt के हैं। और इस तरह ये शिक्षकों के बड़ी मात्रा में जो ब्लैंकेट आपके खाली होते हुए पोस्ट उसमें ये भर्ती आएगी। इसके अलावा राजकीय विद्यालयों में पहले स्वीकृत ढाई हज़ार से अधिक पदों पर भर्ती शुरू होगी।
राजकीय विद्यालय में भी स्वीकृत है। दिसंबर के पहले सप्ताह में रिक्त पदों की सूचना आ गई थी। पूर्व में शिक्षा निदेशालय की ओर से लोक सेवा आयोग की अध्याचन रिक्त पदों को भेजा गया था, लेकिन कुछ बिंदुओं पर आपत्ति थी। शिक्षकों के ढाई हज़ार से अधिक पदों की सूचना नए सिरे से आयोग, मतलब राजकीय विद्यालय में ढाई हज़ार, एडेड कॉलेज में सात हज़ार, इसमें पाँच हज़ार आपके टीजीटी पीजीटी और दो हज़ार प्रिंसिपल के। अन्य जो नए राजकीय खुले उसमें सैंतालीस भर्ती है और प्राइमरी में सत्रह हज़ार की भर्ती है। और एडेड जूनियर की जो भर्ती चली अठारह सौ चौरानवे, उसकी रास्ता साफ हो गया है। पंद्रह सौ चार और तीन सौ नब्बे कुल है ना। सत्रह अक्टूबर को परिणाम परिणाम नियामक प्राधिकारी ने पंद्रह नवंबर घोषित किया था। अब उसका आने का रिजल्ट मतलब कुल मिला के देखिए, अगर पूरी बात की जाए तो कुल मिला के सैंतीस हज़ार से अधिक पोस्टों पर भर्ती होनी है टीचर में, चाहे वो प्राइमरी के हों, चाहे वो टीजीटी के हों, चाहे पीजीटी के, चाहे प्रिंसिपल, इंटर कॉलेज, सबकी भर्ती। अब जो एक अहम खबर है जो कि आपको चौंका सकती है, और वास्तव में ये खबरें थोड़ी सी दिल दहलाने वाली होती हैं, लेकिन फिर भी हमें बनाना तो है, पढ़ना पड़ेगा। अब क्या है कि अब कॉलेजों में पीएचडी के बगैर भी शिक्षक बनने का मौका मिलेगा, यानी कि यहाँ पर भी लेटरल एंट्री। अब कॉलेजों में पीएचडी के बगैर शिक्षक बनने का मिलेगा मौका। देखिए क्या मौका है। विश्वविद्यालय और कॉलेजों में अब प्रोफेसर बनने के लिए पीएचडी और नेट राष्ट्रीय पात्रता परीक्षा की अनिवार्यता नहीं रहेगी। बड़ी बात है कि मतलब पीएचडी और नेट के बिना कैसे हो जाएंगे। देखिए क्या कह रहे हैं, पीएचडी ऑब्लिक नेट। जैसे अभी हम लोग डिग्री कॉलेज में हैं तो हम लोगों की आवश्यक, या तो हम नेट करके आए थे या पीएचडी, हालांकि बाद में दोनों करना, जैसे मैं भी गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज में प्रोफेसर हूँ तो नेट कंपलसरी था उस वक्त। आईआईटी की तर्ज पर विश्वविद्यालयों और कॉलेजों में लेटरल एंट्री से शिक्षक बन सकेंगे। लेटरल एंट्री यहाँ भी आ सकती है। इसके लिए यूजीसी, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, यूजीसी इंडस्ट्री और अन्य क्षेत्रों के पेशेवरों को उच्च शिक्षण संस्थानों में लेटरल एंट्री के माध्यम से शिक्षक बनने का मौका देने जा रहा है। जो इंडस्ट्री और अन्य क्षेत्रों के पेशेवर हैं उनको भी। इसे प्रोफेसर ऑफ प्रैक्टिस नाम दिया, इसे प्रोफेसर क्या बोले, इसे नाम प्रोफेसर ऑफ प्रैक्टिस नाम दिया जाएगा। अभी तक विश्वविद्यालयों और कॉलेजों में प्रोफेसर बनने के लिए पीएचडी या नेट की अनिवार्यता होती है। इस बदलाव के बाद प्रोफेसर भर्ती में अब दो एंट्री पॉइंट होंगे। एक तो पहला जो है अभी भी कि पीएचडी या नेट के बाद प्रोफेसर बनना, और दूसरा लेटरल एंट्री से भर्ती होगी। यानी कि दो तरह से अब प्रोफेसर डिग्री वाले बनेंगे, एक तो पीएचडी और नेट के से और दूसरा लेटरल एंट्री से। हालांकि ये प्रयोग कितना सफल है, क्या सक्सेस है, ये तो आप सब समझेंगे और आप सब इस पर अपने कमेंट्स भी करेंगे। तो याद रखिए, कुछ को अच्छा हो सकता है, कुछ के लिए बुरा भी, जो भी हो। खैर, डिग्री कॉलेज में प्रोफेसर बनने के लिए पीएचडी और नेट की अनिवार्यता नहीं रहेगी। सीधी सी बात यह है कि पीएचडी या नेट की अनिवार्यता नहीं रहेगी। हाँ, उससे ही बनेंगे आप, लेकिन अगर वो भी नहीं है, आप किसी अन्य क्षेत्र के पेशेवर हैं, तो आप लेटरल एंट्री से भी प्रोफेसर बन सकते हैं और इसका नाम प्रोफेसर ऑफ प्रैक्टिस नाम दिया जाएगा। और आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा कि आप इसे किस तरह मानते हैं। आप अपने कमेंट्स बॉक्स में इस पर बताएं और लगातार जुटे रहिए, मेहनत करते रहिए। Anupam Sir को सब्सक्राइब कर लीजिए। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।